नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर market Ki information पर लेकर आपके लिए वीकेंड स्पेशल। और यहाँ पर रेपो रेट फिर बढ़ा है, लोन महँगे होंगे लेकिन जमा ब्याज पर किसी का ध्यान नहीं किया है। आरबीआई ने जो बेसिकली आपने देखा था बेसिकली उसका जो रेट था पहले एक बार बढ़ाया था रेपो रेट का और इस बार वापस से उन्होंने रेपो रेट बढ़ाया। घर परिवार जो है बेसिकली उसके ऊपर में थोड़ा सा खर्चा ज़्यादा आ जाएगा, जो ईएमआई थी वो थोड़ी सी महँगी हो जाएँगी। और जो जब स्केल 1515 के स्केल में आठ सौ पचहत्तर रुपये की सैलरी बनती थी, अब एक स्कूटर होता था, लेकिन अब जब आप देखेंगे उतने पैसों में तो कुछ होता ही नहीं है। अप्रैल 2022 में खुदरा महँगाई की दर 7.8 थी, जो मई 2014 के बाद सबसे ज़्यादा था। अप्रैल 2022 में थोक महँगाई दर 15.08 थी, जो दिसंबर उन्नीस सौ अट्ठानवे के बाद सबसे ज़्यादा थी। तो यहाँ पर क्या हो रहा है कि आरबीआई ने ये चीज़ें बढ़ा तो दी हैं, लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है कि हमेशा बढ़ता ही रहेगा। ये बेसिकली अगले दो क्वार्टर के बाद में जैसे ही फाइनेंशियल ईयर 2023 का जो मार्च आएगा उसके बाद से इसके अंदर में गिरावट आपको देखने को मिलेगी और वापस से सेंसेक्स जो है वो और ड्राइव करना स्टार्ट कर देगा। आगे चलते हैं, रशिया ने जो है बेसिकली यहाँ पर बहुत बड़ी डील की है और डील किसके साथ की है? इंडिया के साथ की और इंडिया को बेच दिया। बहुत सारा तेल आ गया है सेकंड नंबर पे आफ्टर द ईरान। तो जो यहाँ से सऊदी अरेबिया से जो बेसिकली आता था वहाँ पर ईरान सबसे नंबर वन पर रह गया है अब, और दूसरे नंबर पर आ गया है रशिया। उसके बाद में जो इसराइल है या फिर जो यूएसए है, ये सब नीचे के पायदान पर चले गए, क्योंकि डॉलर उन्नीस का जो है डिस्काउंट दिया था इंडिया को तेल खरीदने के लिए और सऊदी अरब को जो है पीछे की तरफ छोड़ दिया फिलहाल रशिया ने। और यहाँ पर आपको जो है काफ़ी बढ़िया जो है पार्टनरशिप देखने को मिल रही है दोनों के अंदर में। और यहाँ पर रूस और चाइना जो है बेसिकली आपस में काफ़ी वो रहते हैं, कॉम्पिटिटिव रहते हैं, लेकिन एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं क्योंकि एक दूसरे के नेबर्स हैं, क्योंकि जानते हैं कि अगर दोनों में से किसी ने भी कुछ किया तो वो इंडिया उसके साथ में हो जाएगा। तो रशिया का यहाँ पर काफ़ी अच्छा जो है मेल जोल है इंडिया के साथ में। उसके अलावा यहाँ पर एक और अच्छी न्यूज़ आती हुई कि यूएस में जो जॉब्स थी उनकी जो एस्टिमेट था उससे 3.5 परसेंट जो है डाउन आया है। अनएम्प्लॉयमेंट जो था उसमें यहाँ पर यूएस ने एम्प्लॉयर्स में ऐड किया पाँच लाख अट्ठाईस हज़ार जॉब्स जो हैं वो बेसिकली ऐड करी हैं, जिसकी वजह से जो अनएम्प्लॉयमेंट रेट है वो 3.5 परसेंट से नीचे डाउन हो चुका है। तो ये एक अच्छी खबर है, क्योंकि जो हम सोच रहे थे recession आने का यूएसए के अंदर में, तो वो शायद वो उसको कंट्रोल करने का सोच रहे हैं, लेकिन यूके के अंदर में जो recession है वो वहाँ पर इस ईयर के एंड तक देखने को मिल सकता है, ऐसा इकोनॉमिस्ट कह रहे हैं। ठीक है, आगे चलते हैं और बात करता हूं उन शेयर्स की जो आपको दे सकते हैं काफ़ी शानदार रिटर्न, जिसके अंदर में फेडरल बैंक सबसे पहला है। इसका जो टारगेट है वो 124 125 रुपए के आसपास में आप रख सकते हैं लॉन्ग टर्म का। और यहाँ पर कंपनी ने क्वार्टर रिजल्ट काफ़ी अच्छे दिए हैं। उसके अलावा अगर आप देखें।
तो यहाँ पर 83.50 पर था ये शेयर, उसके बाद में इसने काफ़ी अच्छा मोमेंटम लिया। अगर हम एक साल के चार्ट की बात करते हैं जहाँ पर और शेयर्स के अंदर में जो है गिरावट है, जैसे बजाज फाइनेंस हो गया या और भी दिग्गज शेयर्स है जिनके अंदर में गिरावट है, रिलायंस हो गया, लेकिन यहाँ पर ये शेयर ऐसा है जिसने काफ़ी अच्छा रिटर्न आपको निकाल के दिया है। राकेश झुनझुनवाला के पोर्टफोलियो में ये शेयर है और इसका नेक्स्ट टारगेट 125 आप रख सकते हैं। क्वार्टर रिजल्ट काफ़ी अच्छे हैं इसके, बहुत अच्छी इसके अंदर में शेयर होल्डिंग है, F I S, D I S और पब्लिक ही इसके अंदर में, जो कि स्टिल जिनका रेशो जो है एज इट इज सेम बना हुआ है, ऐसा कोई खास फर्क इन तीनों के रेशो में आपको देखने को नहीं मिला है। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो अप ट्रेंड चार्ट जो है वो ये बोलता है, और यहाँ पर लास्ट जब इसने हाई मारा था तो वो था आपके 123.70 और यही हाई जो है जल्दी ब्रेक करने वाला है नेक्स्ट क्वार्टर तक, आई होप सो। अब उसके बाद रिकमेंडेशन आई थी जस्ट डायल की, तो जस्ट डायल के बारे में मैं, मैंने कहा था कि मैं वीडियो में कवर करूंगा। लास्ट छह महीने में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर टॉप मारा नौ सौ चौदह रुपये के आसपास का, लेकिन वन ईयर की चार्ट की बात करूँ तो यहाँ पर 1011 का जो है आपको टॉप देखने को मिला। उसके बाद शेयर नीचे गिरा 653 तक, उसके बाद रिकवर करा वापस 936 तक, फिर नीचे गिरा, फिर रिकवर करा और फिर नीचे गिरा है और यहाँ से वापस से हल्की फुल्की रिकवरी, क्योंकि यहाँ पर डबल बॉटम जो है उसने बनाए थे, देखो 533 और ये पाँच सौ अड़तीस रुपये के आसपास का। उसके बाद देखिए यहाँ पर एक और 560 का एक गिरावट हुई, लेकिन उसके बाद में ऊपर की तरफ चला गया। ऑलमोस्ट आपको छह सौ रुपये पे शेयर देखने को मिल रहा है, लेकिन इसके अंदर में गिरावट क्यों हुई? क्योंकि इसका नेट प्रॉफिट जो है वो लगातार गिरता जा रहा है, गिरता जा रहा है, गिरता जा रहा है। तो थ्री फिगर से पहले टू फिगर आ चुका है वो, और ऑलमोस्ट वन फिगर के आसपास में जो है वो ट्रेड करने की कोशिश कर रहा है जो नेट प्रॉफिट है। तो यहाँ पर इस वजह से इसके अंदर गिरावट हुई है। हालांकि ये बी टू सी जो है एक प्लेटफॉर्म है, बी टू बी और बी टू सी दो प्लेटफॉर्म होते हैं इसके अंदर में। इंडिया मार्ट के पास में दोनों हैं, ठीक है, बी टू बी और बी टू सी। और यहाँ पर जस्ट डायल जो है अभी अभी जस्ट नया एंटर करा, तो इंडिया मार्ट यहाँ पर ज़्यादा अच्छा शेयर है। अगर जस्ट डायल के अंदर में अगर आपने पहले से होल्ड कर रखा है थाउजेंड रुपीज़ पर और अगर अभी छः सौ रुपये पर शेयर चल रहा है तो आप यहाँ पर थोड़ी बहुत खरीदारी कर सकते हैं अगले क्वार्टर को ज़्यादा अच्छा मानते हुए, ठीक है। तो यहाँ से आपका एवरेज जो है वो आठ सौ नौ सौ रुपये के आसपास में आ जाएगा, तो आपको वापस से निकलने का एक मौका मिल जाएगा जस्ट डायल से, तो क्योंकि जस्ट डायल जो है वो 900 के लेवल तक तो जाता है, आपने यहाँ पर दो बार देख चुके हो 900 का लेवल जो है उसने दो बार छुआ है यहाँ पर हाई बनाकर, तो यहाँ पर भी उसके छूने की ज़्यादा उम्मीद है। हालांकि ये कंसोलिडेशन पीरियड में चल रहा है। यहाँ से अगर हम बात करें इसके नेट प्रॉफिट की तो वो लगातार गिरता जा रहा है, चाहे वो क्वार्टर हो चाहे वो ईयरली हो, दोनों के अंदर में गिरावट आपको लगातार देखने को मिलती जा रही है। कंपनी डेट फ्री है और प्रमोटर होल्डिंग जो है एज इट इज़ बनी हुई है 77 परसेंट की है, 71 परसेंट की जो भी है, लेकिन 70 परसेंट से ऊपर की जो है इसकी जो है प्रमोटर होल्डिंग बनी हुई है, जो कि काफ़ी अच्छा है। फिलहाल कंपनी के अगर नज़रिए से देखें, बस इसका क्वार्टर रिजल्ट जो है पॉजिटिव आने की देरी है, कंपनी को वापस उठने की देरी है। ऐसा नहीं है कि शेयर खराब है और आपने शेयर का पिक जो है गलत किया है, ऐसा कुछ नहीं है। डिजिटलाइजेशन शेयर है और फ्यूचर का शेयर है, तो यहाँ पर आपको जल्दी ही मोमेंटम देखने को मिल सकता है। आप देख सकते हैं यहाँ पर अगर इसे मूवमेंट मारा था ऑलमोस्ट दो हज़ार रुपये के करीब का यहाँ पर इस जगह पर अट्ठारह सौ रुपये का। उसके बाद शेयर नीचे गिरा लगभग तीन सौ रुपये के आसपास में, लेकिन वापस से चलना स्टार्ट किया क्योंकि फ्यूचर का शेयर है, उठेगा तो सही। आगे चलते हैं, एक और शेयर जिसकी रिकमेंडेशन आई थी उसका नाम था ग्रीन पैनल इंडस्ट्रीज। तो ग्रीन पैनल इंडस्ट्री को अगर हम देखें तो लास्ट छः महीने के अंदर में अगर हमने देखा तो इसके अंदर में जो गिरावट है वो छह सौ रुपये से होना स्टार्ट करी थी। उसके बाद डिप मारा market में, जब मार्केट डिप आया था ऑलमोस्ट सवा चार सौ रुपये का, और अभी भी आपको शेयर जो है ऑलमोस्ट उसी लेवल पर देखने को मिल रहा है। लेकिन मैक्सिमम चार्ट की बात करूं तो देखिए मल्टी बैगर आपको शेयर देखने को मिल रहा है, यहाँ से लेके यहाँ तक का जो इसने मोमेंटम दिया है वो काफ़ी अनबिलीवेबल। अगर आप देखें परसेंटेज, अगर आप देखें केवल इतना सा तो पंद्रह सौ परसेंट तक का रिजल्ट है, लेकिन अगर आप ओवरऑल देखें तो ऑलमोस्ट आपको ग्यारह सौ परसेंट तक का रिजल्ट आपको देखने को मिल रहा है। तो ऐसा नहीं शेयर खराब है, शेयर के अंदर में कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। यहाँ से आप चाहें तो इसके अंदर में और एंट्री आप मार सकते हैं। ग्रीन पैनल के अंदर में कंपनी जो है काफ़ी अच्छा वर्क कर रही है। उसके बाद क्वार्टरली और ईयरली रिजल्ट जो है इसके अंदर में काफ़ी अच्छा है। Promoter holding as it is बनी हुई है। एफ I S ने थोड़ा बहुत इंक्रीमेंट मारा है, डी I S ने काफ़ी अच्छी हिस्सेदारी इसके अंदर में खरीद रखी है। जनता के पास में ज़्यादा कुछ खास नहीं है, लेकिन ग्रीन पैनल इंडस्ट्री यहाँ पर काफ़ी अच्छा है और काफ़ी मोमेंटम देने वाला शेयर है। तो छह सौ का जो इसका टारगेट है वो आप इसके लिए रुक सकते हैं और आप चाहें तो इसको एवरेज कर सकते हैं। और न्यू न्यू अगर आप जिस अगर एंटर होना है तो आप वो भी एंट्री आप जो है कर सकते हैं, क्योंकि ऑलमोस्ट जो शेयर है वो डबल बॉटम के आसपास में चल रहा है। उसके बाद एक और रिकमेंडेशन थी ऑप्टिमस इंफ्राकॉम की, जिसका शेयर जो है काफ़ी ऊंचा है, लेकिन कंपनी जो है इतना ज़्यादा खास वर्क करती नहीं है। दो तीन करोड़ के अंदर में जो है कंपनी खुद को सेटिस्फाई समझती है। और यहाँ पर अगर आप देखें चौवन रुपये पर आया था, एक बार इसने हाई मारा था लगभग तीन सौ बारह का, फिर नीचे गिरा पंद्रह रुपये के आसपास में, फिर ऊपर गया तीन सौ बयासी और फिर इसने एक और हाई मारा है। ठीक है, तो यहाँ पर आप ट्रैप है, यहाँ से शेयर जो है उसमें काफ़ी गिरावट हो सकती है। तो मेरा मानना ये है कि आप इसके अंदर में अभी ना घुसें, और अगर आप घुसे हुए हैं तो आप अपने शेयर को जो है एग्जिट कर सकते हैं आफ्टर 220 के आसपास में। ज़्यादा रिस्क लेने की ज़रूरत नहीं है, 220 तक आप वेट कर सकते हैं। ये वाला जो डिप आया था ना, ये देखिए, ये वाला जो डिप आया था 240 का, ये वाला डिप आ गया 240 का, डबल बॉटम तो इसने यहाँ पर बनाई दी है, लेकिन इसका अगली गिरावट जो होगी ना वो लगभग एक सौ चालीस रुपये के आसपास तक जा सकती है, एक सौ सत्तर रुपये के से एक सौ चालीस रुपये, तो 230 तक या 220 तक आप इसके अंदर में होल्ड कर सकते हो। उसके बाद निकल जाए एंड देन इसका वेट करें वापस से जब ये नीचे गिरकर वापस से उठने स्टार्ट करे। फिलहाल कंपनी के रिजल्ट इतने ज़्यादा खास है नहीं, तो आपको और इंफ्रा जो है वो बेसिकली इतना ज़्यादा खास चल नहीं रहा। आपने देखा कि चाइना के अंदर में जो है ज़्यादा कुछ खास मूवमेंट देखने को नहीं मिला, ऑस्ट्रेलिया के अंदर मूवमेंट देखने को मिला और न्यूजीलैंड के अंदर मूवमेंटम देखने को नहीं मिला। सिंगापुर की प्रॉपर्टी भी डाउन थी। तो इंफ्रा जो है वो अभी पूरी तरीके से कोलैप्स है, कहीं ज़्यादा मोमेंटम आपको देखने को नहीं मिल रहा, क्योंकि लोग जो है recession के डर से जो है पैसे को जो है रिजर्व कर रहे हैं, प्रॉपर्टीज़ में भी नहीं लगा रहे हैं। तो आपको थोड़ा सा ये देखना पड़ेगा कि आपको इसके अंदर में इंतजार ज़रूर करना पड़ेगा और रिस्क नहीं लें। 220 के आसपास में आप एग्जिट कर सकते हैं इसमें।
उसके बाद एक और रिकमेंडेशन थी इंडोस्टार कैपिटल फाइनेंस की। तो इंडोस्टार कैपिटल फाइनेंस को अगर मैं देख रहा हूँ यहाँ पर लास्ट छः महीने से काफ़ी अच्छा था, लेकिन जब से market गिरा तब से ये शेयर ने देखिए काफ़ी शेयरों ने रिकवरी मारी है, लेकिन इन शेयर ने या इन भाई साहब ने रिकवरी अभी तक नहीं मारी। मैक्सिमम चार्ट की मैं बात करूं तो यहाँ पर आपको देखने को मिला था ये शेयर का लगभग पाँच सौ अट्ठासी रुपये का नीचे गिरा एक सौ अठहत्तर रुपये पर आकर वापस इसने रिकवरी मारी थी यहाँ पर चार सौ रुपये तक की, और अभी इसमें डाउनफॉल चलता हुआ नजर आ रहा है। लेकिन इसके अंदर में मोमेंटम आ सकता है क्योंकि यहाँ पर एफ जो है वो थोड़ा थोड़ा सा बाय करता जा रहा है, तो इसके अंदर मोमेंटम आपको देखने को मिल सकता है। हालांकि मेरा मानना यह है कि बेसिकली जैसे ही जब तक इसके अंदर में अप ट्रेंड आना स्टार्ट ना हो, फिलहाल देखिए आपको ये 76% तक का जो है डिस्काउंट पर मिल रहा है शेयर। इतना डिस्काउंट पर शेयर तो देखिए बहुत मुश्किल होता है मिलना कि वो जो शेयर जो अभी भी आया हो इंडोस्टार और उसका उसके अंदर में आपको पचहत्तर परसेंट की जो है गिरावट आपको देखने को मिल रही है। तो यहाँ पर मेरा मानना यह है कि बेसिकली आपको इसके अंदर में थोड़ा सा वेट करना चाहिए, अप ट्रेंड आने का वेट करना चाहिए। तो जो अप ट्रेंड है वो बेसिकली देखिए यहाँ तक ने इसको तो लेवल कर दिया है, ठीक है। लास्ट बॉटम जो है इसने बनाया था 120 का, तो यहाँ पर आप जो है 115 का स्टॉप लॉस लगाकर इसके अंदर में जो है आप नई बाइंग डाल सकते हैं अभी के लेवल पर भी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और इसका नेक्स्ट टारगेट जो है वो आप कम से कम आप इसका वन जो 50 है वो रख सकते हैं, एंड then उसके बाद में नेक्स्ट टारगेट जो है वो आपके हो सकते हैं two twenty five and then two fifty. तो ये आपके न्यू टारगेट्स होंगे बेसिकली जो आगे लॉन्ग टर्म के लिए आप जा सकते हैं। तो इंडोस्टार के अंदर में अगर आप पहले से घुसे हुए हैं तो थोड़ा सा वेट करें और वेट ना करें, बेसिकली आप इसको यहीं पर ही एवरेज कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर एवरेज करके अपनी जो क्वांटिटी है, अगर आपने इसको सपोज छः सौ रुपये के आसपास में ख़रीदा है और अगर अभी ये वन थर्टी सिक्स के आसपास में चल रहा है तो आप इसकी डबल क्वांटिटी को बाय करें, यहाँ पर कम से कम डबल क्वांटिटी को बाय करें। और डबल क्वांटिटी को बाय करके उसके ऊपर स्टॉप लॉस कितना लगाएंगे, एक सौ पंद्रह रुपये का स्टॉप लॉस लगा के रखेंगे आप इसके ऊपर में। के अलावा हमारे पास में एक और ग्रुप है जिसकी कॉस्ट है two fifty rupees per month के। उसके अंदर में आपको क्या क्या मिलता है, बोनस इशू से रिलेटेड न्यूज़, स्टॉक स्प्लिट से, डिविडेंड से रिलेटेड न्यूज़, ब्लॉक डील से रिलेटेड न्यूज़, इनसाइडर ट्रेडिंग से रिलेटेड न्यूज़, उसके अलावा आपको unseen news, international news, crypto currency news, pre market information news, swing trade news और पेनी शेयर्स के stocks, ये सब कुछ आपको मिल जाता है केवल एक ही जगह पे, केवल और केवल टू फिफ्टी रुपीज़ प्राइस में। पहले इतना सब कुछ आपको नहीं मिलता था, लेकिन अब आपको सब कुछ मिलता है विद टेक्निकल चार्ट्स के साथ में आपको मिलता है और स्विंग ट्रेडिंग्स वगैरह मिल जाती हैं। तो आपका पैसा जो है वो वसूल हो जाता है। अगर एक महीने के अंदर में आपने पाँच छः स्विंग ट्रेडिंग्स भी ले ली है, चार पाँच पेनी शेयर भी ले ली, तो आपका पैसा वसूल हो जाएगा। उसके अलावा आप चाहें तो चाहे प्रीमियम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, फिफ्टीन हंड्रेड ऑल इंक्लूसिव वाला या थाउजेंड रुपीज़ पर मंथ वाला वो ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं।
Free demat and trading account के लिए आप ज्वाइन करें एंजल एंजल ब्रोकिंग ऐप को और एंजल ब्रोकिंग ऐप का जो बेसिकली लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। अगर आपको फ्री में अकाउंट खुलाना है तो आप खुलवा सकते हैं, ज़ीरो रुपये में खुलवा सकते हैं। देखिए अगर आपके पास किसी भी तरह का अकाउंट हो, लेकिन एक अकाउंट आपके पास में बैकअप में हमेशा होना चाहिए। तो एंजल ब्रोकिंग जब आपको फ्री में अकाउंट दे रहे हो तो एक अकाउंट फ्री में इमरजेंसी में खोल के रख लो कि अगर आपका वो नॉर्मल जो अकाउंट है वो अगर नहीं चल पाए गलती से, तो आपके पास में एक इमरजेंसी अकाउंट हो जहाँ पर आप ट्रेड को खरीद और बेच सको। तो ज़ीरो रुपये के अंदर में अगर आपके साथ में जो भी है आप खरीद और बेच सकते हो, इक्विटीज़ एंड ऑल जो भी है, कोई हिडन चार्जेस आपसे है नहीं और बीस रुपये पर ऑर्डर के चार्जेस आपसे लगते हैं। सेम आपको जो है zerodha के अंदर में भी आपको यही चीज़, यही स्कीम देखने को मिल जाती है। तो अगर आपको अकाउंट खुला हो हैसल फ्री तो zerodha के अंदर में खुला सकते हैं। Number one stock broker in India, जहाँ पर आपको ट्रेड के साथ में चार्ट वार्ट एंड ऑल सब कुछ बहुत ही ईजी वे में आपको मिल जाता है। तो आप जुड़ सकते हैं zerodha के अंदर में भी। तो आपको कुछ भी नहीं करना, आपके सामने है seven point five million happy customer, zero broking on equity delivery trades, बीस रुपये पर ऑर्डर के साथ में। तो सेम एंजल की तरह इसमें, बट इसमें अकाउंट खुलाने के आपको टू हंड्रेड रुपीज़ पे करने पड़ते हैं एनुअल मेंटेनेंस चार्जेस। लेकिन एंजल के अंदर में आपको फ्री में अकाउंट खुल जाता है जीरो रुपये में। तो चॉइस इज़ योर्स, आप चाहते हैं तो कर सकते हैं, क्योंकि brokerage ही आपको क्या होता है पूरे साल भर आप brokerage देते हैं लेकिन आपको पता नहीं होता, आप बैंक्स अकाउंट में brokerage देते रहते हैं या अदर एजेंसी है जिनके अंदर brokerage देते हैं आपको पता नहीं होता, लेकिन आप साल भर की brokerage एजेंसी जोड़ेंगे तो कम से कम आप चार से पाँच हज़ार रुपये का घाटा करते हैं। वही चीज़ आपको सेव करेगा zerodha एंड एंजल ब्रोकिंग। तो आप इनके अंदर में अकाउंट इमरजेंसी रखें या फिर इनमें ही अकाउंट खुलने की कोशिश करें। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दोनों के लिंक दिए हुए हैं, आप चाहे कोई सा भी अकाउंट खोल सकते हैं।